आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel updated teaching में। आज के इस वीडियो में जैसे आप टाइटल देख रहे हैं, how to submit assignment in Google Classroom, यानी कि जो असाइनमेंट, जो होमवर्क, जो प्रोजेक्ट हम teachers बच्चों को देते हैं, वो बच्चे कैसे उसको कंप्लीट करने के बाद उसको सबमिट करेंगे, ऑनलाइन सबमिट करेंगे क्लासरूम ऐप में, तो ये हम सीखेंगे। इसके लिए सबसे पहले मैं क्लासरूम ऐप में जो बच्चे लॉगिन हैं उनके अकाउंट्स में आपको बताने की कोशिश करूंगा। आप ये क्लासरूम ऐप जो आपको दिख रहा है इसको ओपन करिए। ओपन करते ही वे डिफरेंट स्टूडेंट्स के अपने अपने जो होम पेजेस हैं उसमें इस तरह से एक डिस्प्ले आएगा जिसमें अलग अलग क्लासेस लिखी हुई हैं। बच्चे इससे बहुत अच्छी तरह से इससे वाकिफ़ हैं। आ, मैं सबसे जहां मैंने असाइनमेंट दे रखा है मैं सबसे पहले वहां जाकर बताऊंगा कि बच्चे उस, उस असाइनमेंट को कैसे सबमिट करेंगे। सबसे नीचे देखिए हिस्ट्री की क्लास है, यहाँ पर असाइनमेंट मैंने दे रखा है। पहले इस बैनर को बच्चे क्लिक करेंगे। हालांकि सबसे नीचे आप देख रहे होंगे वाइट बैकग्राउंड में लेसन नाइन नोटबुक वर्क, तो जो आप काम देते हैं बच्चों को, जो असाइनमेंट देते हैं वो भी यहाँ पर डिस्प्ले होता है। इस वीडियो की खासियत यह है कि मैं इसमें मोबाइल वर्जन में भी आपको बताने की कोशिश करूंगा और डेस्कटॉप वर्जन में भी बाद में ले जाऊंगा, क्योंकि कुछ बच्चे मोबाइल वर्जन में इसको सबमिट करते हैं, कुछ बच्चों का डेस्कटॉप या लैपटॉप है वो उस वहाँ जाकर सबमिट करते हैं। तो दोनों ही चीज़ें आप समझिए। तो सबसे लास्ट पार्ट में मैं इसको ओपन कर लूँगा, हिस्ट्री वाले पार्ट को। ओपन करते ही भी आपको सबसे ऊपर दिखाई पड़ रहा होगा new assignment lesson nine notebook work. जो भी आप असाइनमेंट, जो भी होमवर्क, जो भी क्विज, जो भी टेस्ट पेपर आप देते हैं, सबसे पहले वो नंबर वन पर रैंक करता है। बच्चे यहाँ से भी उसको ओपन कर सकते हैं, या सबसे नीचे आप देख रहे हैं क्लास वर्क, इस सबसे नीचे देखिए जहाँ पर स्ट्रीम, क्लास वर्क और पीपल लिखा हुआ है, तो क्लास वर्क में जाकर भी बच्चे उस असाइनमेंट को देख सकते हैं। उस असाइनमेंट पे जाने के लिए बच्चे क्या करेंगे, क्लास वर्क बटन को प्रेस करेंगे। यहाँ मैं डिफरेंट कैटेगराइज कर रखा है अपने काम को, तो बच्चों की बात पता होगी। तो रूटीन असाइनमेंट में आप देखिए यहाँ पर लेसन नाइन नोटबुक वर्क यहाँ भी शो हो रहा है और पीछे भी शो हो रहा था। फर्स्ट पेज पे, डिस्प्ले के पेज पर भी लेसन नाइन नोटबुक वर्क जब से सबसे ऊपर आप देख सकते हैं। तो यहाँ से भी बच्चे इसको ओपन कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको सबमिट कैसे करना है, यहाँ पर आपका टाइटल में सबसे ऊपर लिखा हुआ है कि आपको आपका काम जो है वो किस चैप्टर से है और क्या है। उसके नीचे और भी इंस्ट्रक्शन है जिससे पढ़ने पर आपको क्लियर हो जाएगा। Complete the notebook work from topic nine lesson nine in your copy and submit the same by tomorrow eight eight twenty one. ठीक है, सबसे ऊपर देखिए उसमें एक डेट भी लिखी हुई हुई है लेसन नाइन नोटबुक के ऊपर, ड्यू टुमारो, यानी कि ये भी आप फिक्स कर सकते हैं कि आप, आपका काम कितने दिनों में बच्चे सबमिट करेंगे, ड्यू टुमारो या द डे आफ्टर टुमारो, जैसे भी डेट आप फिक्स करेंगे वैसे यहाँ पर आ जाएंगे। आप इन क्वेश्चंस को के मार्क्स भी निर्धारित कर सकते हैं, जैसे मैं टेन पॉइंट्स यहाँ पर डिसाइड कर रखा है, इसको आप अनमार्क भी कर सकते हैं, यानी कि बिना किसी मार्क के भी बच्चे सबमिट कर देंगे।
टीचर की एंड से ये असाइनमेंट बच्चों को कैसे मिलेगा, इसका मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा। ये अभी बच्चे जो हैं, स्टूडेंट्स जो हैं, वो किस तरह से असाइनमेंट को सबमिट करेंगे, इसलिए ये वीडियो मैं बनाया हुआ है। तो सबसे नीचे देखिए लिखा है योर वर्क, ठीक है, और उसके ऊपर एक एरो है, इसको आप ऊपर क्लिक कर करके इसको आप बढ़ा सकते हैं या उस नीचे भी ला सकते हैं। तो यहाँ प्लस ऐड वर्क लिखा हुआ है, प्लस ऐड वर्क ही सबसे ज़रूरी चीज़ है। सबसे पहले तो आपको जहाँ काम करना है, प्रोजेक्ट बनाना है या कोई इमेज बनानी है या कोई आपका कॉपी वर्क है, कई पेजेस में है, तो आप वो काम को कर लीजिए पहले। उसके बाद यहाँ पर आइए, google classroom आपके होमवर्क को नहीं करेगा, तो प्लस ऐड वर्क में आप जैसे ही आएंगे तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आएंगे। इसमें एक अपलोड का ऑप्शन है, जिसमें ड्राइव का ऑप्शन है, कैमरे का ऑप्शन है, स्कैनर का ऑप्शन है। तो अगर एक ही पेज का आपका काम है तो आप कैमरे की मदद से, बीच में जो कैमरा लिखा हुआ है, कैमरे की मदद से आप उस काम को खींच कर क्लिक करके अपलोड कर सकते हैं। और अगर कई पेजेस का काम है, ठीक है, लगभग तीन चार पाँच छः सात पेज हैं, तो अलग अलग इमेज को क्लिक करने से अच्छा है आप स्कैनर का यूज़ करिए। तो मैं दोनों ही आपको बता दूंगा। कैमरा बहुत आसान है, आप सिंपल कैमरा ऑन करेंगे, टेक फोटो करिए और टेक फोटो से वो फोटो जो भी है वो क्लिक होकर बच्चों आप बच्चे आप उसको सबमिट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका काम एक से ज़्यादा है, मान लीजिए, ठीक है, अभी मैं इसको क्लिक करके बताता हूँ आपको। ये मैंने फ़ोटो क्लिक की, बीच में टिक का निशान आया, इस टिक के निशान को आप क्लिक कर दीजिए और ये आपकी इमेज जो है, मान लीजिए इसी इमेज को बनाने के लिए आपको दिया गया, तो जहाँ भी आपने कॉपी में काम कर रखा है उस इमेज को बनाकर यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। सबसे नीचे देखिए आपका काम यहाँ पर सबमिट हो गया है। अब इसको आप हैंड इन भी कर सकते हैं, ठीक है। हैंड इन मतलब काम को आप यहाँ पर अटैच करने के बाद हैंड इन कर दीजिए। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने काम को स्कैनर का यूज़ करके कैसे करेंगे। तो स्कैनर का काम करने के लिए प्लस ऐड वर्क के बटन को फिर से आप प्रेस करिए, स्कैनर में आइए। स्कैनर का यूज़ आप तब करिए जब आपका काम एक से अधिक पेजेस का हो। स्कैनर को क्लिक करेंगे तो आप एक पिक्चर क्लिक करिए पहले अपनी, एक पिक्चर क्लिक हो गई आपकी, आप टिक का निशान है उसे प्रेस कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद सबसे नीचे देखिए लेफ्ट साइड में प्लस का निशान दिया हुआ है स्क्वायर में। अगर आपको एक पिक्चर से ज़्यादा करनी है तो अभी सेव मत करिएगा, प्लस के बटन को आप प्रेस करिए तो आप अगली पिक्चर या अगले इमेज या अगले पेज को क्लिक करके यहाँ पर पीडीएफ के तौर पर यहाँ पर वो सबमिट हो जाएगा। फिर टिक का निशान है उसे क्लिक करिए। अभी आपको एक और पेज मान लीजिए क्लिक करना है, फिर प्लस का निशान आप लगाइए और इसको क्लिक कर दीजिए, ठीक है। अब आपके तीन पेज यहाँ पर सबमिट हो गए हैं। आप मानिए आपको एक पेज और लेना है, फिर वो प्लस का निशान जो आपको साइड में दिख रहा है लेफ्ट साइड में, उसको क्लिक करिए और आपका एक पेज और मैंने क्लिक कर दिया। तो ये चार पेज मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिए और फिर अब यहाँ पर टिक का निशान मैं लगा दूंगा, मतलब चार पेज का होमवर्क हमने सबमिट कर दिया है। अब जैसे हम इसको सेव करेंगे वैसे ये चार पेज जो हैं वो पीडीएफ के फॉर्म में सबमिट हो जाएँगे। सेव कर दीजिए इसको। सेव करते ही देखिए ये थोड़ा वक्त ले रहा है और उसके बाद जो चार पेज आपने बना रखे थे वो पीडीएफ की फ़ाइल में कन्वर्ट हो जाएँगे, यानी कि आपको अलग से कोई पीडीएफ का ऐप डाउनलोड करके डाउनलोड नहीं करना है। आप यहीं से पीडीएफ के ऑप्शन को ऑप्ट कर सकते हैं। देखिए लेफ़्ट साइड में जो मैंने इमेज कैप्चर की थी वो आ गई और राइट साइड में पीडीएफ के फॉर्म में ये इमेज अपलोड हो गई। इतना करने के बाद आपका काम यहाँ सबमिट हो गया है। सबमिट करते ही आप अपने टीचर को इन्फॉर्म करेंगे। इन्फॉर्म करने के लिए सबसे नीचे जो हैंड इन का बटन दिया हुआ है उसको प्रेस कर दीजिए। हैंड इन के बटन को प्रेस करते ही two attachment will be submitted for lesson nine notebook work. Hand in फिर से ऑप्शन है, हैंड इन आप कर दीजिए। हैंड इन करते ही इसकी सूचना जो है हिस्ट्री टीचर के पास या जो भी आपका सब्जेक्ट टीचर है वहाँ पर पहुँच जाएगी। आपको लगता है कि आपके सबमिशन में कोई गड़बड़ी है तो आप सबसे नीचे अनसबमिट का बटन जैसे ही दबाएँगे आपका ये जो काम यहाँ पर आपने सबमिट किया हुआ है वो फिर से आपको वापस आ जाएगा। ठीक है, जैसे कि आपने देखा होगा व्हाट्सएप पे कभी आपकी गलती से कोई मैसेज चला जाता है तो आप उसको तुरंत डिलीट कर सकते हैं। तो अनसबमिट करते ही ये वापस काम वहाँ से आपको रिटर्न हो जाएगा, आप दोबारा उसको और बेहतर ढंग से कर सकते हैं। ये मैंने आपको मोबाइल वर्जन में बताया है। अब वीडियो के अगले पार्ट में डेस्कटॉप वर्जन में मैं आपको बताऊँगा कि डेस्कटॉप पे या लैपटॉप पे आप अपने काम को कैसे सबमिट करेंगे। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है, यहाँ पर क्या है, आपको कैमरे का ऑप्शन मिलता है, स्कैनर का ऑप्शन मिलता है। डेस्कटॉप या लैपटॉप में ये ऑप्शन कम मिलते हैं। इसके लिए आपके पास स्पेसिफिक कैमरा होना चाहिए या आप अपने वर्क को, अपने काम को आप अपलोड कर दीजिए पहले डेस्कटॉप में पेन ड्राइव की मदद से, डाटा केबल की मदद से। डेस्कटॉप में एक बार सेव हो जाने के बाद आप ब्राउज फीचर का यूज़ करके उस इमेज को या उस फाइल को, डॉक्यूमेंट को, प्रोजेक्ट को अपलोड कर सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, इस वक्त एक स्टूडेंट प्रोफाइल खुला हुआ है google classroom का और आप देख रहे हैं ये लगभग वैसा ही है जैसे कि मोबाइल का एडिशन है, बस क्योंकि इसमें हॉरिजॉन्टल स्क्रीन है इसलिए ये आपको डिफरेंट व्यू एंगल से आपको दिख रहा है। सबसे लास्ट में देखिए आपको कहाँ काम मिलना है, कैसे सबमिट करना है। जैसे वहाँ पर हिस्ट्री में असाइनमेंट मिला था, यहाँ भी आप हिस्ट्री में चले जाइए। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले अनाउंसमेंट जो आपका किया जाता है वो आपका होम पेज पर शो होता है। तो यहाँ पर भी Nishant Mishra PGT posted a new assignment lesson nine notebook work करके यहाँ पर आपको डिस्प्ले हो रहा होगा। आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। अदरवाइज सबसे अच्छा ऑप्शन है आपका क्लास वर्क। सबसे ऊपर देखिए स्ट्रीम, क्लास वर्क और पीपल। तो क्लास वर्क में चले जाइए, वहाँ पर मैंने डिफरेंट तरीके से कैटेगराइज कर रखा है। हर टीचर का अपना एक तरीका होता है, मैंने इसको कैटेगराइज कर रखा अपने वर्क को। तो मैं अपने इस तरह के सारे काम रूटीन असाइनमेंट में देता हूँ, ये बच्चे मेरे अच्छे से जानते हैं। आप अपने टीचर्स के अकॉर्डिंग काम कर सकते हैं।
रूटीन असाइनमेंट में देखिए यहाँ पर लिखा है lesson nine notebook work, view assignment, उसके नीचे लिखा है व्यू असाइनमेंट, इसके आगे इंस्ट्रक्शन भी लिखा है। पूरा आप ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको पूरा इंस्ट्रक्शन सेम वही मिलेगा जो आपको मोबाइल एडिशन में मिला हुआ था। यहाँ पर ऐड वर्क करने के लिए आपको राइट में ऑप्शन है ऐड और क्रिएट, ऐड का ऑप्शन क्लिक करिए। यहाँ पर आप अपनी ड्राइव से, लिंक से और फाइल का यूज़ करके अपने असाइनमेंट को अपलोड कर सकते हैं। तो पहले जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कैमरा या कैमरे से या मोबाइल से या डाटा केबल से आप अपने इमेज को जो आपने हार्ड कॉपी में कर रखी है उसको पहले डेस्कटॉप पे ले आइए, वो वहाँ के स्टोरेज में ले आइए और फाइल का ऑप्शन ऑप्ट करिए। यहाँ पर फाइल का ऑप्शन इसको ऑप्ट करिए और उसके बाद यहाँ पर अपलोड का ऑप्शन आएगा। और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, इसे आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, पर यहाँ पर अपलोड का ऑप्शन आप लोग ऑप्ट करिए। नीचे लिखा है ब्राउज, ब्राउज को टिक करिए। ब्राउज होते ही ये आपके मोबाइल के स्टोरेज में चला जाएगा, जहाँ भी आपने जिस भी फाइल नेम से अपने डॉक्यूमेंट को, अपने इमेज को, प्रोजेक्ट को सेव कर रखा है। मैं डेस्कटॉप पे मैं अपने कुछ और इमेजेस हैं जैसे वो वहाँ से लाने की कोशिश करूँगा। ये रियल होमवर्क नहीं है, आ, मैंने एक दो काम को यहाँ पर लाने की कोशिश की है, क्लिक कर लिया और फिर ओपन का बटन दबाते ही वो चीज़ यहाँ पर सेव होने के लिए आ जाएगी। आप जैसे देख रहे हैं स्क्रीन पर मेरा डाटा यहाँ पर जो है वो यहाँ पर सेव हो रहा है और ये सबमिट होने के लिए तैयार है। तो एक बार पहले भी शायद सबमिट किया गया है, अदरवाइज यहाँ पर आपको टर्न इन का ऑप्शन मिलेगा, रीसबमिट की जगह टर्न इन का ऑप्शन मिलेगा। आप इसको यहाँ से सबमिट या टर्न इन, देखिए यहाँ पर टर्न इन का ऑप्शन आ गया है। आप टर्न इन कर दीजिए, कैंसिल के बगल में लिखा हुआ है, दो अटैचमेंट है। टर्न इन होते ही ये वर्क जो है ये टीचर के पास, आपके जो भी आपके गाइड हैं उनके पास ये सबमिट हो जाएगा। और इस तरह से अब उनकी बिहाफ पे कैसे आपका वर्क चेक होगा इसको मैं एक अलग वीडियो में बताऊंगा। ये teachers के लिए स्पेसिफिक होगा, अभी ये स्टूडेंट के लिए स्पेसिफिक था। आप इन दोनों वीडियो को देखिए, हो सकता है कभी आपके पास लैपटॉप रहे, कभी आपके पास मोबाइल रहे, कभी आपके पास टैब रहे, जो जो भी अवेलेबिलिटी आपके घर में हो जाए, तो आपको दोनों ही वर्जन में अपने वर्क को सबमिट करना आना चाहिए। उम्मीद है बच्चों आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे और एक दो बार देखेंगे तब और क्लियर होगा, और करने के बाद इसको आप प्रैक्टिकल करके देखिएगा, शायद ही आप कभी अपने काम को करने में आपको कोई, कोई दिक्कत महसूस होगी। इतना समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।